हेलो दोस्तों आप सभी का इस चैनल में स्वागत है आसा करती हूँ कि आप लोग स्वास्तों के अच्छे होंगे पनीरालू की सब्जी बनाएंगे तो चलिए कैसे बनाते हैं मैं तो कुछ नया डिस ही सोच रही थी पनीर का बनाने का मगर घर में सभी का फ्रमाय सुआ नहीं आप पनीरालू का ही सब्जी बनाएंगे बहुँ जादा टेस्टी बनाती हैं और इस तरह से क्राही गर्म हो गई है धनिया डालें जीरा डालें गरम मसाला है जिसमें अदरक है सुखा मिर्च है हडी मिर्च है लॉंग जल्चीनी बड़ी लैंची सभी डालें गोल मिर्च सब इको पांच मैट भूझेंगे एक प्याज भी कतिंग करके डालें सबको इस तरह से 5 मिर्च तक मसाली को भून जेने से थोड़ा मसाला में सोना पनाएगा और टेस्ट भी अलग आपको लगेगी इस तरह से देखिए 5 मिर्च मैट मसाला भूझा गया तोड़ा ठंडा हो तिन चार आलू कटिंग कियें चोटा चोटा पनीर है इसको भी पीस में काट लेना है और इस तरह से दो प्याज भी बारी कटिंग किये हैं और देखे पनीर भी पीस में कटिंग करके तयार कियें करहाई गर्म हो गई है सरसो तिल डालेंगे और गर्म हो गई तो इसलिए साइड भी लाल हो गई है और तिल गर्म हो गई है पनीर जो कटिंग करके रखे थे उसे भी डालेंगे थोड़ा सा नमक भी डालेंगे और पांच मेंट पनीर को भी फ्राय करेंगे जादा भी नहीं करेंगे और इस तरह से द सबैसे में चुंद में चना ने का थां गपी सब्क्राइब में हूं में फेलें का वें, यूंसर्य भिजयूत में प्रद्रेश के नदे एता कि सब्नमीन चाला नभी सुछ मूझा साली जासे , सब्érience हुझा है अगर पनीर जादा है तो थोड़ा आलू जादा भी डाल सकते हैं अगर मीडियम में तो मीडियम में डाल सकते हैं और इस तरह से हल्दी डाले हैं और जो मसाला जो मैंने भूंच के रखा था पीसे हैं पीस के पॉट में डाले हैं थोड़ा सा इसमें कलर बला मिर्ची पोडर वहानी करता है स्केहरे मैं ज्यादा नहीं डालती हूं इसी तरह मसाला देखिए कि इतना अच्छा से भूझा गया इतना टेश्टी बनती है यह सबजी, पनीरालो का आप किसी भी साथ आप सर्व कर सकते हैं प्राठे के साथ , प्लाओ के साथ , य्या प्लेन चावल के साथ मसाला अच्छे से अंडर जाएगा आपका और आपको जितना ग्रेवी रखना मुताविक पानी डाले हैं और देखिए पनीर का सब्जी बनकर दम रेडी हो गई है इसमें देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और मैं प्राठे के साथ सर बेखी हूँ यह आपका सीमालू का है और मीठा चटनी है टमाटर का और अगर यह पसंद आए तो आप लोग लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और सभी को बहुत पसंद आया पनीर आलू का सब्जी तरह तरह के सब पनीर के आइटम खाए थे मगर यह वाला ज्यादा पसंद है